हेलो जी, नमस्ते। स्वागत है आपका हमारे चैनल yum curriez पर। आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत में खाने वाली बहुत ही बढ़िया और आसान सी Aloo Peanut chat. तो चलिए फिर शुरू करते हैं जायके का सफ़र yum curriez पर। तो देख लेते हैं आज हमको क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए अपनी आलू पीनट चाट के लिए। यहाँ हमने लिए हैं पीनट्स, इसको हमने घी डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है। साथ में हमने लिया है उबला हुआ आलू, जिसको भी हमने शैलो फ्राई कर लिया है। अब चाट तो बिना फ्राई होके बनती नहीं है ना, तो इसलिए हमने थोड़ा सा अपने पीनट्स को भी रोस्ट कर लिया है घी के साथ और आलू भी फ्राई कर लिए हैं। छोटा खीरा जिसको हमने क्यूब्स में काट लिया है और एक मीडियम साइज का टमाटर जिसके हमने बीज निकाल के उसको भी क्यूब्स में काट लिया है। साथ ही हमको चाहिए सेंधा नमक स्वाद अनुसार, एक हरी मिर्च जिसको हमने बारीक काट लिया है, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, चुटकी भर देगी लाल मिर्च और हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। बहुत ही आसानी से असेंबल हो जाती है, बहुत समय नहीं लगता। सारे इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर देंगे। ये रहे हमारे भुने हुए पीनट्स, इसके साथ डाल दिया हमने आलू, खीरा, बहुत टेस्टी बहुत यमी चाट होती है, टमाटर, हरी मिर्च। अगर हरी मिर्च आप नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं, बट ये बहुत अच्छा एक फ्लेवर देती है। साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे सेंधा नमक स्वाद अनुसार, भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा 1/4 चम्मच, बहुत थोड़ी सी देगी मिर्च, मतलब एक जेनरस पिंच ऑफ देगी मिर्च, थोड़ा सा धनिया। अब इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। बस ये जी हमारी आलू पीनट चाट बिल्कुल तैयार है। आप इसे व्रत में खाइए, चाहे नाश्ते में खाइए, चाहे शाम के स्नैक्स की तरह खाइए, टिफ़िन में ले जाइए, कहीं काम पे जा रहे हैं, कहीं बाहर जा रहे हैं, टिफ़िन में पैक करके ले जाइए। बहुत आसानी से बन जाती है, एकदम क्विक रेसिपी है। आइए अब इसको सर्व कर लेते हैं। देखिए है ना बिल्कुल आसान सी फटाफट बनने वाली आलू चाट। आइए अब गार्निश कर देते हैं इसको थोड़े से धनिया से और जीरा पाउडर से। चलिए जी, बिल्कुल तैयार है हमारी आलू पीनट चाट।